नमस्ते, आज के वीडियो में जानेंगे कि ये सुंदर चंपा के पौधे घर में गमले में कैसे लगा सकते हैं। कटिंग लेने के लिए बहुत मजबूत पाँच से छह इंच लंबी टहनी लेनी है। चंपा का पौधा बहुत जल्दी गलता है तो इसलिए कटिंग हमेशा टेढ़ी लेनी है और देखना है कि टहनियों का रंग लाइट ग्रीन नहीं बल्कि ब्राउन या ग्रे हो। उसके बाद एक हफ्ते के लिए इन मजबूत टहनियों को सूखने के लिए रखना है। ये देखिए, पिछले साल ही मैंने चंपा का पौधा इस गमले में लगाया था और अब फूल आ रहे हैं। ध्यान रखिए कि एक हफ्ते के बाद चंपा की कटिंग ढाई से तीन इंच गमले के अंदर डालिए और ज़रूरत लगे तो उसे सपोर्ट दीजिए। कटिंग लगाने वक्त अच्छी तरह से पानी देना है और फिर एक महीना पानी नहीं देना। एक महीने में जड़ें आ जाएंगी। आज आपसे ये कहना है कि मजबूत बनो मेरे दोस्त, ये दुनिया किसी पर रहम नहीं खाती।